Hello friends, welcome to my channel A1tastyfoods। और आज मैं बनाने जा रही हूँ काजू मोदक की रेसिपी। गणपति बप्पा आने वाले हैं और हम सब उनकी तैयारी में लग जाते हैं। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ गणपति बप्पा के फेवरेट काजू मोदक की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही इजी होता है। इसमें कुछ खास ट्रिक है जिसे आप फॉलो करेंगे तो आपके मोदक परफेक्ट बनेंगे। तो आइए चलते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो काजू मोदक बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कप काजू ले लिया है। तो सबसे पहले काजू को हम मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसका पाउडर बना लेंगे। तो ध्यान रखें, जब भी आप काजू का पाउडर बनाएं तो पल्स मोड में चलाएं मिक्सी को। एक बार में अगर ज़्यादा चला देंगे तो इसमें ऑयल रिलीज होने लगेगा। तो बस ये देखिए मैंने इसको पाउडर बना लिया है। तो एक बार इसे हम मोटी छन्नी से छान लेते हैं इस तरह से। और इसमें जो मोटे-मोटे आपको दिख रहे हैं तो इसको हम मैं दोबारा से छान लूँगी और दोबारा से इसको मैं मिक्सी के जार में चला के फिर से छान लेती हूँ। तो बस इसे मैंने छान लिया है और दोबारा से मिक्सी के जार में भी चला के फिर से दोबारा छान लिया है। तो ये छोटे-छोटे थोड़े से पार्ट्स रह गए हैं तो इसे हम हटा देंगे, किसी सब्जी में यूज कर लेंगे। और ये हमारा फाइन पाउडर बन के रेडी है। तो चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ हमने गैस पे कढ़ाई रख दिया है। एक कप चीनी, लगभग हंड्रेड ग्राम चीनी है और एक कप पानी। मेजरमेंट का ध्यान रखें, जिस कप से आप चीनी डाल रहे हैं उसी कप से एक कप पानी होना चाहिए। गैस ऑन कर दिया है और ये देखिए चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो गई है। चीनी मेल्ट होने के बाद आप इसे एक मिनट तक कुक करना है, क्योंकि अगर वो बहुत ज़्यादा हम इसमें कुक कर देंगे तो हमारी जो मोदक अच्छे से बन नहीं पाएगा। तो बस हमें एक तार दो तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस एक मिनट तक ही कुक करना है। और लगभग एक मिनट हो गया है और ये चाशनी हमारी अच्छे से रेडी है। तब हम इसमें ये पाउडर डाल देते हैं काजू का और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस टाइम मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है और बस इसको मीडियम फ्लेम पे मिक्स कर लेंगे। तो दो से तीन मिनट लगते हैं इसको डो फॉर्म में आने में। तो बस इसी तरह से लगातार चलाते रहेंगे और ध्यान रखना इसको लगातार चलाते रहना है, इसको बीच में छोड़ना बिल्कुल नहीं है। इसमें थोड़ा सा फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ मैं इलायची का पाउडर, आपको पसंद है तो ऐड कर सकते हैं, वरना पूरी तरह आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। मिक्स कर लेंगे अच्छे से और बस लगातार चलाते रहना है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच देसी घी। तो बहुत ज़्यादा इसमें घी भी ऐड नहीं करना है, बिल्कुल एक चम्मच ही हम इसमें ऐड कर रहे हैं। और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और बस लगातार चलाते रहेंगे जब तक डो फॉर्म में नहीं आ जाता है। और ये देखिए धीरे धीरे ये थिक होना शुरू हो गया, बिल्कुल इकट्ठा सा हो गया है और जो पैन है बहुत अच्छे से ये छोड़ रहा है। तो बस इसको बहुत ज़्यादा अगर हम ड्राई कर देंगे तो हमारे मोदक बिल्कुल नहीं बनेंगे। इस टाइम गैस बंद कर देते हैं और इसे थोड़ा सा इसी तरह से चला लेंगे, थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसको हम हार्ड कर देंगे तो हमारे मोदक बिल्कुल नहीं बनेंगे। थोड़ा सा मैं चेक कर लेती हूँ, तो स्पून से थोड़ा सा ये मिक्सचर ले लेंगे और इसे बिल्कुल ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद इस तरह से हाथों से गोला बनाएंगे। अगर ये गोला परफेक्ट बनता है तो हमारा मिक्सचर परफेक्ट है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से गोला बन रहा है, हाथ में चिपक नहीं रहा है। तो बस ये मिक्सचर को हम फटाफट एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और हल्का सा ठंडा हो गया है। बहुत ज़्यादा इसे ठंडा मत कर दीजिएगा, वरना इसमें आप फिर मोदक बना नहीं पाइएगा। तो हल्का गर्म है इतना कि मैं आराम से इसे टच कर पा रही हूँ। यहाँ मैंने ये वाले मोदक मोल्ड ले लिया, आपके पास जो भी मोदक मोल्ड है उसे आप बना सकते हैं। तो मिक्सचर हल्का सा गर्म ही है, इसको मैं मोदक मोल्ड में डाल देती हूँ इस तरह से। तो इस तरह से पहले लंबाई कर लेंगे ताकि ईजिली इसको फिल कर सकें। तो इस तरह से हम डाल देते हैं। आप अगर स्टफिंग भी डालना चाहते हैं तो आप इसमें स्टफिंग भी बना के डाल सकते हैं। मैं बिना स्टफिंग के बना रही हूँ। तो बस इसी तरह सारे में मैं इस तरह से फिल कर लूँगी। तो एक बार में इसमें चार आसानी से बन जाते हैं। और ये देखिए मैंने चारों का अच्छे से फिल कर लिया है, तो इसे फटाफट खोल लेते हैं। और ये हमारे सारे मोदक बन के रेडी हैं, बहुत ही यम्मी दिख रहे हैं। तो बस इसे हम निकाल लेते हैं और सारे मोदक इसी तरह से बना लेंगे। तो ध्यान रखें मिक्सचर को बहुत ज़्यादा ठंडा ना करें, वरना फिर आपके मोदक बाद में बन नहीं पाएंगे। तो हल्का सा गर्म रहेगा उसी टाइम से आप मोदक बनाना स्टार्ट कर दें। और ये हमारे काजू मोदक बन के रेडी हैं। तो इसमें थोड़े से मैंने चांदी के वर्क लगा दिए हैं। आप अपने इच्छा अनुसार इसमें डेकोरेट कर सकते हैं या बिना डेकोरेट के भी ये बहुत ही खाने में भी टेस्टी होते हैं और देखने में भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर होते हैं। तो इस गणेश पूजा गणपति बप्पा के लिए आप मोदक बनाएं, खाएं और कैसी लगी मेरी रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.